हेलो गाइस वेलकम तो माई यूटुब चैनल इस वीडियो में हम एक प्लान बनाएंगे जो की होगा साउथ फेस का ठीक है साउथ फेस का एक प्लान हम बताएंगे बनाना आपको तो चलिए इस्टाट करते हैं तो हम अपना साफिर ओपेन कर लिए जिसमें यह प्लान हम बना करिएगा जिस डैमेंशन में उस प्लान को फिट करना है हम उस प्लान को फिट करके आपको दे देंगे लेकिन फिलाल में हम आपको बीना किसी डैमेंशन का एक प्लान बना करे दिखाते हैं तो चलिए एक हम को ओर अपना अपना लेते हैं ओंग बना लेते हैं हम इसका आपकम लेते हैं वह परके अक्राइइअ के लिए हम इसके में बना इस प्लान को उस पर हमने किया क्लिक कि और इस जगह जब हम आएंगे तो एक लाल सा पॉइंटर बनेगा ठीक है बस लाल पॉइंटर बन गया तो एक क्लिक करके अंदर के त्रफ ट्राइक कर देना है अब नो इच की दीवाल है तो नाइन आप देख सकते हैं यहां पर डैमिं करके हमने सेमी को लोन डबल इन्वेटेट कॉमा लगाया ठीक वाग कर दिया इंटर अगर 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 तो यह हो गया आप से तयार ठीक अब इसके वाद के दो जूआ यह हम प्लांक कैसे बनाएंगे तो धो बेम हम बनाएंगे मिजयग यह अधीप अपना ब्लाएन जिससे हम द ही ढूंग देते हैं टिकर गाइゃ धिकले सेंटर में देटीक है और दूसरी गाइड लाइन है यह थे आप तो यह इसलिए दिया कि हम और इजली अपना एक रेक्टेंगल ड्राग कर सकते हैं कर दिया हमने और इडिट में जाके कि यहां से डिलीट गाइड़ पिट कर दिया ठीक यह हो गया अब इसके बाद हम बना लेंगे यहां से इसकी एक बॉंडरी डाल देंगे चैन्ची की एक दिवाल डेंगे जो कि मैं डाल दें ठीक तो यह दो बेटरूम बनके तयार हो गया हम दो बेटरूम के बाहां कि एक कीचिन हम बना देते हैं ठीक है इस साइड में यह कीचन हो जाएगा कीचन कर देते हैं और इस साइड इस साइड यह हो जाएगा ट्रीक है ट्रीक है इसका है एक लाइन ओर ड्राफ करना है यह लिया इतना लिया और यह पेंसल वाला क्लिक करके हम ने इसको ऐसे मिला दिया ठीक सीमिलर यहाँ एक गैड लाइन हम ले लेते हैं कि यह गलत हो गया था यहाँ ही रहेगा ठीक है दूसरी गैडलाइन को इसके लाइन में ले ले देते हैं और तीसरी गैडलाइन कि कि इस जगा पे ले ले लेते हैं ठीक और इसे कर देते हैं हम डिलेट ठीक है और यह वाली जो है इस लाइन को यहां मिला देते हैं और इस लाइन को इस जगा मिला देते हैं ठीक है इसमें इस वारे लाइन को हम कर देते हैं delete इस लैन को कर देते हैं delete और यह guideline थोड़ा सा एक बार हमें बनाना पड़ेगा यह हो गया और यह बनके तयार हो गया ठीक है यह होगा अब guideline को हम कर देते हैं delete जैसा कि आप देख सकते हैं ये एक bedroom हो गया दूसरा bedroom ये हो गया ठीक अब bedroom के बाद एक दरवज्य ये हो गया ठीक और एक दर्वाजा ये हो गया अब दर्वाज़े को cut करने के लिए सीम पर यहां से हमने क्लिक किया अब जैसा कि देख सकते हैं ये distance इसमें ज्यादा इसमें कम है क्योंकि ये हमारा toilet है अगर इसका distance यहां तक मैच करना है इसी लाइन को तो उतना भी कर सकते हैं यहां से हम चेक कर लेते हैं distance यहां से लेके हैं मतले इसमिये 26 enc करीबान हैius हुआ żyम है तो उतना रायासे ले सकते हैं यहां से इसा पर करके हे दोवीट शे गििस कर ले सकते हैं UT तो यह हो गया Что चैंचित का पॉंएज यहां पर आप इस वाunting को यहां पर राइग हम कर सकते हैं उसके लिये एक सिंपल क्या करना होगा इन दोनों को करना होगा क्लिक है ठीक है यह कंट्रोल से क्लिक होगा दोनों एक साथ और यह मूव वाला कमांड लेके यहां से इसको इस जगह पे और यह जो ऐसा हो गया इसे कर सकते हैं डिलिट और इसे मैच कर सकते हैं इस वाले पॉइंटर से ठीक यह नोट से मैच हो गया अब हमें दोर बनाना तो से यहां से क्रास कर देंगे और इस जगह से डूर बनाना है तो यहां पर एक क्रास कर देंगे और यह जो है इरिज ककी इससे जाके इसको डिलिट कर देंगे ठीक यह तो हो गया अपना इसरीप आम एक ह leveling दोनों यह होगопना कि जड़ा अपना कीचेंड ठीक है यह जंज का दूर किधर आएक किछन का दोर हम इस सैड़ में कर लेते हैं ठीक ऑर टूलेट का दूर जो है वह आर तो कलते यह सैड़ टेक हैं ऑर इसे वेitas कर के इस डोर को कर लेते कर लीट है। दो रोपन होगा लेकिन इलिए उर नहीं ओपाएगा क्योंकि इसे मिलाना पड़े गा मैं भी होपाएगा ठीक है डिलिट कि आसी हम इसे कर लेते हैं डिलेट ते इसका भी डूर हो गया ओप cand or is तो जीसा कि आब इसें नाम डाल देते हैं उस जीसे किलेर अब आपको यह हो जागा बेड़ रूम ठीक जी में रूम हो गया जिसे दोबारा लिखना है तो यहां भी बेड़ रूम हो गया अब इसके बाद इसे नाम देजते हैं किचेन यह ठीक और इसी नाम देजते हैं ट्रायलेट ठीक यह अब बचाई यह बीच वाला एरिया पीच वाल एरिया को क्या करें यह सूच रहे हैं इसके लिए हमें सबसे पहले इसको यहां से हटाई यह ठीक और इस वाले इरिया पों भी घुक कर देतं हैं ट्रीम है इς यहां से हुआ यह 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 हुए यह यहां से यह हुआ यह आप इतना एरिया इसको क्या नाम देंगे आप सोच रहे होंगे इसके लिए आपको simple कुछ नहीं करना है इसे बना देना अपना dining ठीक है यहाँ पर अपना dining रख सकते हैं क्योंकि यह कीचेन है तो यहाँ पर डाइनिंग रख सकते हैं कोई यह फिर गेश्ट रूम बना सकते हैं सुरी बेडरूम यहाँ रहेगा ठीक है डाइनिंग के बाद के यह भी तो चाहिए इस जगह में हम अपना इस टेर डाल सकते हैं तो इसे करते हैं डिलीट करने के बाद इस लाइन में सेम इसी में क्या करते हैं हम यहां पर इस जगह पर एक open space एक channel या फिर ग्रिल लगा देते हैं ठीक है ग्रिल लगाने के बाद इसको भी match करते हैं इसे भी कर दिया match और इसे trim कर देते हैं और यहां पर हमें एक ग्रिल लगा देंगे इस जगह पर ठीक है ग्रिल लगाने के बाद इसे हम पार्किंग में यूज कर सकते हैं डारेक्ट बाहर बाहर इसे पार्किंग में यूज कर सकते हैं अब बचा टोटल एरिया यह भी डिलीट हो जाएगा यह हो गया डिलीट इतना एरिया बचता है अब इतने एरिया में हम क्या कर सकते हैं यहां पर अपना इस्टेर बना सकते हैं ठीक है यह अपना इस्टेर हो गया यह दूर इस तर से सब रफली हम बना रहे हैं बिदाउड एन्य डाइमेंशन ठीक है आप डाइमेंशन के साथ बनाएगा ज्यादा परफेक्ट बनाएंगे ठीक है यहां में अपना इस्टेर आप बना सकते हैं अब यह एरिया आपका पूरा का पूरा बच जाएगा जिसे आप लिविंग रूम बना सकते हैं लिविंग रूम ठीक है यहां पे ठीक है तो हमने रफली बता दिया आपको कैसे कैसे क क्या क्या करना है और यहां थोड़ा जीना बनाई देते हैं दोड़ा देखने में सभी नहीं लग रहा है ठीक है यहां से इसको ट्रीम कर जाए यह य। गां इस इस ट्रेको होगे अपना जीना ठीक और यह लिज्विन हो गया आप चाहूं तो यहां भी यह कोई जगा सकते हैं के डूर अगर आप चाहों तो नहीं तो ओपन रख सकते हैं कोई problem नहीं अगर डोर लगाना है तो बस इतना आपको ड्रा करना है और यहां से cut लगाना है और यह trim वाला option लेके इसे कर दिना है trim ठीक बस और कुछ नहीं ठीक है तो यह बनके तयार होगे है अपना plan अब इसमें अगर color fill करना चाहें हम तीस जगह से अपना color fill कर सकते हैं जिसे brick fill करना है तो भी यह चारसाइड brick हो गई कुछ इसमें दूसरा brick डालना है यह दूसरा brick हो गया ठीक है देख सकते हैं आप और इसके बाद इसमें इस्टेयर के से लिए कुछ अलग सा color देना है या दिखी देना है concrete अगर देना है तो यहां पर कंक्रीट का भी आप सनाता है और आप यहां से concrete इसमें feel कर सकते हैं तो यह अपना होगे भाई इस्टेयर ठीक अब बात आती है इसका background एपीछे का background चेंज करना है तो आप कर सकते हैं जहां से आपको यहां पर जाना है बाकर सिस्टेयर कर देना क्लिक जो भी आपसल लेंगे आप च्रुक करके चेंज कर सकते हैं तो बिसिकली हमें यही बताना था आपको कि आप प्लान कैसे बनाएंगे और सिंपल प्लान आप एक साउथ फेस का कैसे बना देंगे वो हमने आपको बता दिया ठीक है एक चीज़ इसमें मिश्टेक आ रही है कि आप इसमें डूर का उपनिंग का करेंगे तो डूर का उपनिंग यहां पे आप कर सकते हैं इस तरह से हम इसको कट लगा दिये और इस जगह पे अपना डूर का उपनिंग आप कर सकते हैं ठीक है तो आई थिंक आपको यह वीडियो देखके अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कमेंट शेयर करना ना भूले मिलते हैं नेस्ट वीडियो में नेक्स्ट प्लान लेके ठीक है ,